Welcome to Carb Academy. और आज की क्लास में क्लास 8वीं का गणित प्रश्नावली 10.1 को हम लोग सॉल्व करेंगे। लेकिन उससे पहले जो इसमें सूत्र यूज होंगे ना, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस चैप्टर का नाम है घातांक तथा घात। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से इसको देखना होगा, समझना होगा। और प्रश्नावली को बनाने से पहले जो फार्मूला बताने जा रहे हैं, सारे फार्मूला को अच्छे से याद करना होगा। ठीक है, चलिए ये सूत्र को हम पढ़ लेते हैं, कौन कौन सा इसमें सूत्र यूज होगा। ठीक है, पहले देखो आप याद रखिएगा कि पहले आप बेस सीखिए, बेस क्या होता है। ठीक है ना, बेस का मतलब होता है, देखो बताते हैं, ए के पावर एम है, ठीक है, और गुना में है ए के पावर एन। अब यहाँ देखो ये घात है और ये क्या है, आधार है। मतलब इंग्लिश में हम बोलेंगे तो इसको हम लोग बेस बोलते हैं और ऊपर वाले क्या बोलते हैं, पावर बोलते हैं। ठीक है ना, तो इसका मतलब समझिएगा कि ऊपर वाले को हिंदी में घात और इंग्लिश में पावर बोलते हैं, और इसको नीचे वाले को आधार, इंग्लिश में बेस बोलते हैं। तो हम हमेशा बेस और पावर कहेंगे तो बात को समझिएगा। ठीक है ना, Hindi medium से हो हमें पता है, बट इंग्लिश भी कुछ सीखा करो। ठीक है, तो इसमें देखो यहाँ पर ये बेस ए है और इसका बेस ए है। जब दोनों का बेस बराबर हो, याद रखिएगा, जब दोनों का बेस बराबर हो तो बेस को लिख लिया जाता है। बेस को क्या करेंगे, लिख लेंगे। और जो पावर रहता है ना, उस पावर को हम जोड़ देंगे, m plus N हो जाएगा। ये पीछे भी आपको मिला था चैप्टर 8 में। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आप लोग को समझ में आ गया होगा कि जब दोनों का बेस बराबर हो तो पावर को जोड़ देते हैं। याद हो गया। अब चलो, यदि हमारा ए के पावर m है और यहाँ पर क्या हो गया कि इस बार बेस चेंज हो गया, अब पावर बराबर हो जाएगा, तब उस कंडीशन में ये जो बेस है ना, इनको गुना करा देंगे तो ए बी हो जाएगा। अब पावर जो है ना, पावर उसमें से कोई एक लिख लेंगे तो ए बी के पावर m हो गया। ठीक है, इस तरह से हमारा ये फार्मूला होता है। उसके बाद देखिए, ये तो गुना में हो गया। अब भाग में देखिए, यदि मान लो ए के पावर m अब भाग है ए के पावर n। ठीक है, यहाँ देखो बेस बराबर है, पावर अलग अलग है, लेकिन बीच में भाग का साइन लगा है। जब ऐसा रहे तो बेस को लिख लेंगे, अब पावर को घटा देते हैं। जब भागा में रहे तो घटाएंगे, गुना में रहेगा तो जोड़ देंगे। याद रखेंगे ना, याद रखोगे ना, कभी भूलोगे तो नहीं। चलो बहुत बढ़िया। अब देखो यदि आपको ऐसा हो जाता है कि ए के पावर m अब भागे बी के पावर m, अब यहाँ देखो हमारा बेस अलग अलग हो गया, पावर एक हो गया, तो इस टाइम में ए में बी को भाग दे देंगे तो ए बटा बी हो जाएगा। अब पावर जो है ना उसको लिख देंगे, एम है तो एम, ये हमारा आंसर यानी फार्मूला हो गया, इसको याद रखना है। अब आइए कुछ और फार्मूला है, ए के पावर एम है और इसका भी पावर एन हो जाए, मतलब पावर के पावर हो जाए, तो पता है क्या करते हैं, इन दोनों को गुना कर देंगे, एम गुना एन हो जाएगा। ठीक है, याद रहेगा ना, कभी भूलोगे नहीं ना। चलो बहुत बढ़िया। अब देखो एक और फार्मूला बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि यदि मान लो ए के पावर 0, उसका मान क्या होगा, 1 होगा। याद रखिएगा किसी के भी पावर में 0 लग जाए उसका मान क्या होगा, 1 होगा। क्या होगा, 1 होगा। ठीक है, उसके बाद यदि मान लो ए के पावर माइनस एम है, अब इसको आपको क्या करना है, प्लस में, तो पता है कैसे प्लस में लिख सकते हो, 1 बाटा ए के पावर एम लिख दोगे तो प्लस में हो जाएगा। याद रहेगा, ए के पावर माइनस एम हो तो उसके बट्टे में लिख दोगे तो 1 बाई ए के पावर एम हो जाएगा। ठीक है, याद रखोगे, कभी भूलोगे नहीं ना। और यदि मान लो कि 1 बाई ए के पावर एम है, अब इसको माइनस में लिखना है तो ऊपर लेकर जाएंगे तो ए के power minus m, same formula. ठीक है, तो ये आपको फार्मूला बहुत ही यूज होगा। ठीक है, जैसे आपको यूज होगा कि 10 के पावर माइनस 2 है, उसको क्या लिख सकते हो, 1 बाई 10 के पावर 2। देखो हमने प्लस में लिख दिया। इस तरह से आपका बहुत सारे फार्मूला जो क्वेश्चन में यूज होंगे। ठीक है, आपको क्या करना है, अच्छे से देखना है और इस क्लास में पूरे हम prashnavali 10.1 को सॉल्व कर देंगे, तो प्लीज़ आप लोग ध्यानपूर्वक सारे क्वेश्चन को देखते चलिए। ठीक है, तो हम इसे हटा लेते हैं और पहले से हम प्रश्न लिख करके रखे हुए हैं, तो ध्यान दीजिएगा, बहुत ही आसान प्रश्न है, ऐसा नहीं कि बहुत कठिन है। ठीक है, पहले क्या बोला है, पहला क्वेश्चन आपका 10.1 का कि मान ज्ञात कीजिए। पहला है 3 के पावर माइनस 2, इसका मान ज्ञात करना है, तो 3 के पावर माइनस 2 ये आपका प्रश्न है। तो अभी हम आप लोगों को ये फार्मूला पढ़ाए हैं कि जब माइनस में हो तो उसको प्लस में करने के लिए बट्टे में लेकर आ जाएंगे, कर दीजिए, क्या हो जाएगा, 1 बटे 3 के पावर 2 हो जाएगा, 1 बटे 3 के पावर 2 हो जाएगा। ठीक है, अब इसे करेंगे, 1 का तो 1 ही और 3 के पावर 2 कितना हो जाएगा, ये 9 हो जाएगा, तितरी का 9, 1 बटा 9 हो गया। दूसरा देखिए, दूसरा आपका प्रश्न है -4 के पावर -2। अब इसे क्या करेंगे, यहाँ माइनस लगा है तो अब इसको क्या करेंगे, आपको कुछ नहीं करना है, पावर को पहले आपको क्या करना है, माइनस से हटाना है। तो 1 बटे ये -4 है ना, -4 ही रहने दो, और ये क्या हो जाएगा, -2 है तो +2 हो जाएगा। अब देखो 1 बाटा -4 के पावर 2 का मतलब क्या हुआ कि जो -4 है, जो -4 है इसको दो बार, इसको कर दो 1 बाटा 4 चौका 16, ये आंसर हो गया। ठीक है, देखो कितना इजी प्रश्न है आपका। ठीक है, तीसरा देखो 1 बटा 2 के पावर -5 है। ओके, अब इसे क्या करोगे, पहले देखो आपको क्या करना होगा, पहले 1 बटा 2 के पावर -5 है तो एक बार 1 के पावर -1 लिख देंगे, -5 लिख देंगे, ठीक है, और एक बार 2 के पावर -5 लिख देंगे। कोई दिक्कत? ऐसे लिख सकते हो ना, कहोगे कि बिल्कुल सर लिख सकते हैं, लेकिन उससे भी एक अच्छा तरीका आपको बता दें, याद रखिएगा, कभी भी आपको दिक्कत नहीं आएगा। जब भी ऐसा प्रश्न मिले ना तो आपको याद रखना है ये चीज़। आपको हमने पढ़ाया ना कि ए के पावर -m रहेगा तो उसको आपको क्या कर दोगे, ये ऊपर है ना, इस बार इसको नीचे लेकर चले जाओ तो प्लस में हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ भी आपको वही काम कर सकते हो, ऐसे ना करके आप डायरेक्ट इसी फार्मूला पर तोड़ सकते हो। कैसे, तो देखो ए के पावर जब -m था तो ये उल्टा हो गया, मतलब ऊपर से ये नीचे चला गया। तो यहाँ भी 1 बटा 2 के पावर -5 है ना, तो आप इसे क्या कर दो, नीचे वाले को ऊपर, ऊपर वाले को नीचे, यानी 2 बटा 1 लिख सकते हो। और जैसे उल्टा लिख दोगे तो माइनस से क्या बन जाएगा, प्लस में बन जाएगा। क्या में बन जाएगा, प्लस में। ठीक है, बात मेरी समझ में आ रही है? जब भी ऐसा प्रश्न मिले आप -5 हो, आप बट्टे में हो, तो बस नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे कर दो, क्योंकि इसको भी तो हम लोग उल्टा ही कर रहे हैं, तो उल्टा कर दोगे तो फिर पावर क्या बन जाता है, प्लस में। ठीक है, अब यहाँ देखो 2 में 1 से भाग देंगे 2 आएगा, और 2 के पावर 5, यानी इसको गुना कर दो, 2 गुना 2 गुना 2 और 4 और ये 5, 2 दूनी के 4, 4 दूनी 8, 8 दूनी 16, 16 दूना 32, यानी 32 आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, आ रही है बात समझ में? तो ये सब प्रश्न जो है ना बहुत ईजी है, बस आपको ध्यान से देखना है और क्या करना है। ठीक है, तो पहला प्रश्न आपका कंप्लीट होता है। दूसरा प्रश्न की तरफ चलते हैं। दूसरा प्रश्न क्या है आपका, सरल कीजिए और उत्तर को धनात्मक घातांक के रूप में व्यक्त कीजिए। देखो सरल करना मतलब होता है कि इसको सॉल्व करो और उत्तर जो आएगा ना उसको धनात्मक घातांक, मतलब जो पावर होना चाहिए वो माइनस में नहीं होना चाहिए, कैसे भी आपको प्लस में ही करना होगा। ठीक है, ये बात बोला है। तो पहले तो हम ये देख रहे हैं कि इस प्रश्न को हल करने के लिए हमें क्या दिया है, -4 के पावर 5 अब भागे -4 के पावर 8, ये दिया है। तो बेस तो बराबर है और भागा में है, तो आप तो ये फॉर्मूला पढ़े हो ना, के के पावर m भागे बी के पावर, सॉरी ए के पावर n, तो क्या होता है ए के पावर m minus n हो जाता है। यहाँ भी आपको वही काम करना है कि -4 के पावर 5 है, अब भागे है -4 के पावर 8, तो क्या करेंगे -4 को लिख लेंगे, अब पावर क्या करेंगे घटा देंगे, 5 माइनस 8, यहाँ से कितना जाएगा -4 के पावर कितना आएगा -3। लेकिन आपको बोला है कि धनात्मक घातांक के रूप में लिखिए, मतलब ये माइनस नहीं होना चाहिए, जो घात आना चाहिए वो प्लस में होना चाहिए। तो आप क्या करोगे, अभी ना आपने फार्मूला पढ़ा है कि ए के पावर माइनस एम रहेगा तो 1 बाई ए के पावर एम लिख सकते हो। तो यहाँ पर क्या लिख दोगे 1 बाई -4 के पावर क्या हो जाएगा 3। यदि आप इसे गुना करके आगे लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो, लेकिन आपको कहा नहीं गया है, क्यों? क्योंकि सिर्फ धनात्मक घातांक के रूप में लिखना है, तो घातांक के रूप में हमने राइट कर दिया। ठीक है, समझ में आई बात। चलो प्रश्न संख्या 2 देखो, दूसरा का दूसरा प्रश्न ये है 1/2 के पावर 3 के पावर 2 है। ठीक है, ये प्रश्न है आपका। अब इस प्रश्न को कैसे करेंगे, तो सबसे पहले देखो ये बोला है 1 के पावर 2, तो पहले अलग अलग कर लेते हैं, तो 1 के पावर 2 हो गया, और एक बार क्या कर सकते हो, ये 2 के पावर 3 है और इसका भी पावर 2 है ना, तो यहाँ 2 कर सकते हो। तो यहाँ से 1 के पावर 1 क्या होगा, 2 होगा, 1 ही होगा, और पावर के पावर आता है तो क्या करते हैं गुना। अभी ना आपको बताया फार्मूला में, तो 2 के पावर कितना हो जाएगा 6, 2 के पावर 6, तो आपका यही आंसर हो जाएगा। घातांक के रूप में हमने कर दिया, हो गया। और इसमें कुछ है क्या, नहीं है, यही आपका आंसर हो गया। कितने बच्चे यहाँ तक ही छोड़ देते हैं तो भी सही है, क्योंकि आपको घातांक के रूप में लिखना है, इसका मान नहीं ज्ञात करना है। ठीक है ना, तो ये भी प्रश्न कंप्लीट होता है। इसका तीसरा देखते हैं, तीसरा प्रश्न क्या है। तीसरा प्रश्न है कि -3 के पावर 4, ओके, और गुना 5/3 के पावर 4, ये प्रश्न है आपका। चलो इस प्रश्न को सॉल्व करेंगे। क्या करेंगे, सबसे पहले देखो यहाँ पर हम क्या करते हैं कि जो हमारा 3 के पावर -4 दिया है और ये 5/3 के पावर 4 दिया है, इससे पहले हम तोड़ते हैं। ठीक है, मान लो कि -3 के पावर ये 4 जो है इसको ज्यों का त्यों लिख लेते हैं, ठीक है, और इसको अलग अलग लिख लेते हैं। 5 के पावर 3 नहीं, 5 के पावर 4 और नीचे भी 3 के पावर 4, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बातें समझ में आ रही है अच्छे से, बहुत बढ़िया। देखो ये देखो क्या है, सबसे पहले ये 3 के पावर 4 है ना, तो यदि मान लो ये जो -3 है, क्या है, -3 है, -3 को यदि हम ब्रेक करते हैं इस तरह से, -3 गुना -3 गुना -3 गुना -3, और 5 को तोड़ते हैं, 5 गुना 5 गुना 5 गुना 5 और नीचे 3 गुना 3 3 गुना 3। अब देखो तो ये minus minus plus, plus minus minus, minus minus plus, यानी सब ऊपर प्लस बन जाएगा। तो 4 गो 3 से 4 गो 3 क्या हो गया, कट जाएगा, सब माइनस भी कट जाएगा क्योंकि माइनस माइनस प्लस बन गया। घात के रूप में लिखना है तो 5 कितना है, 4, तो 5 के पावर 4 हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। समझ रहे हो ना, बहुत ही आसान है, ऐसा नहीं कि बहुत कठिन है, ठीक है ना, बहुत आसान है। चलो 3 नंबर हो गया। अब 4 नंबर को हल करते हैं। 4 नंबर आपका प्रश्न क्या है, 4 नंबर देखो अपने बुक में, 3 के पावर -7 भगे 3 के पावर -10 गुना 3 के पावर -5, ठीक है। अब देखो तो इसे करते हैं तो क्या होगा, सबसे पहले तो ये देख रहे हैं हम कि भाग में है ना, तो बेस को लिख लेंगे, पावर को घटा देंगे, तो -7 को ब्रैकेट में, फिर बीच में माइनस लगेगा और ये -10 और गुना 3 के पावर -5। अब ये क्या हो जाएगा, 3 के पावर माइनस माइनस प्लस, तो 10 में से 7 जाएगा, ये आएगा 3 और गुना 3 के पावर -5। यहाँ से क्या होगा, बेस को लिख लेंगे और पावर को क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, ठीक है। यहाँ से हो जाएगा 3 के पावर 3 माइनस 5, यानी हमारा 3 के पावर कितना आ गया, -2। लेकिन घात में तो माइनस लग गया ना, इसे प्लस में करना है, तो आप आराम से बट्टे में लेकर आ जाओ, 1/3 के पावर 2, ये हो गया आपका आंसर जो कि प्लस के घात के रूप में आ गया, ठीक है। चलो अगला प्रश्न देखते हैं। ये तो था 3 4 था, 5 नंबर भी देखते हैं इसका। 5 नंबर है 2 के पावर -3 और -7 के पावर -3, ठीक है। अब इस प्रश्न को करते हैं तो सबसे पहले क्या होगी, यहाँ देखो तो क्या करें, क्या करें कि दोनों प्लस में हो जाएगा। सिंपल है, इसको लिख सकते हो 1/2 के पावर 3 और इसको लिख सकते हो -7 के पावर 3, ठीक है। अब क्या करेंगे, देखो बेस अलग अलग है, बेस क्या है अलग अलग है, तो 7 दूनी का 14, माइनस है तो माइनस। अब पावर क्या कर देंगे, ज्यों का त्यों लिख देंगे, क्योंकि पावर क्या है हमारा बराबर है। हमने फार्मूला पढ़ाया है आप लोगों को ये वाला कि ए के पावर m गुना बी के पावर m, जब पावर सेम हो और बेस अलग अलग तो बेस को गुना पावर को ज्यों का त्यों लिखते हैं। तो शुरू में ही सब हम फार्मूला पढ़ा दिए हैं, तो फिर आपको क्या दिक्कत जा रहा है? सारे तो आप भी बना सकते हो ना, बिल्कुल बना सकते हो, कोई कठिन नहीं है मेरे भाई, ठीक है। तो ये था हमारा 2 नंबर प्रश्न। अब हम लोग 3 नंबर देखेंगे। 3 नंबर प्रश्न क्या है, मान ज्ञात कीजिए, मतलब इसका पूरा का पूरा हल करना है, ठीक है। तो ये देखो क्या है प्रश्न, पहले पढ़ो। 3 के पावर 0, तो आपको पता है कि 3 के पावर 0, किसी के भी पावर 0 हो उसका मान क्या होता है, 1 हो जाता है। अब प्लस 4 के पावर -1 है, क्या है 4 के पावर -1, तो पता है ना जब माइनस में रहता है तो उसे 1/4 लिख सकते हैं, ये तो जानते हो। और 2 के पावर 2 कितना हो जाएगा, 4। अब यहाँ से करो कुछ नहीं तो 1, 1 और 4 के एलसीएम लेंगे 4 हो जाएगा, भाग देंगे 4 बार में, 4 से और 1 से करेंगे 4, अब प्लस 1 और गुना 4, ये 4 4 क्या होगा कट जाएगा, 4 4 क्या होगा कट जाएगा, बचेगा क्या आपका 4 और 1 5। आंसर में क्या लिखेंगे, आंसर में लिख सकते हैं 5, ठीक है। समझ में आया, समझ में आया ना कि किसी को नहीं आया समझ में? अरे भाई बहुत आसान है, 4 4 कटा दिए, 4 1 5 जोड़ दिए, ठीक है। चलो इसका दूसरा देखते हैं। दूसरा प्रश्न है आपका, अपने किताब में देखो, 2 के पावर -1, 2 के पावर -1 गुना 4 के पावर -1 भागे 2 के पावर -2, ठीक है। चलिए इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं, ये भी बहुत आसान है। तो पहले इसको हम क्या करेंगे, तोड़ेंगे, ऊपर है तो नीचे लेकर आएंगे तो 1/2 हो जाएगा गुना, इसको नीचे लाएंगे तो 1/4 हो जाएगा, और ये भागे में क्या है, ये भी 2 के पावर -2 है तो ये हो जाएगा 1/2 के पावर 2। अब आगे बढ़ते हैं तो ये हो गया 1/8 अब भागे 1/2 के पावर 2, ठीक है। अब क्या करते हैं, 1/8 है ना, तो इसको हम 2 के पावर 3 लिख सकते हैं। जब गुणनखंड करोगे 2 के पावर 3 कितने के बराबर, 8 क्या जाएगा। अब भागे 1/2 के पावर 2। अब देखो बेस से में पावर अलग है, अब भाग में है, तो 1 को तो 1 लिख लेंगे ऊपर में, और ये क्या हो जाएगा, 2 के पावर 3 में से 2 घट जाएगा, यानी ये हमारा 1/2 के पावर कितना 1 हो जाएगा, यानी हमारा पूरा फाइनल आंसर 1/2 आ जाएगा, ठीक है। देखो कितना आसान प्रश्न है, यदि आप फार्मूला याद रख लेते हो तो सारे क्वेश्चन आपको इजी हो जाएगा, ठीक है। 1/2 के पावर -2 प्लस 1/3 के पावर -2 प्लस 1/4 के पावर -2, ये आपका प्रश्न है। चलो इस प्रश्न को बनाते हैं। ये भी प्रश्न हमारा बहुत ही आसान है, ऐसा नहीं कि बहुत कठिन है, ठीक है ना। सबसे पहले देखो क्या करेंगे, इसको हम क्या करेंगे, अलग अलग कर लेते हैं। क्या करते हैं, अलग अलग कर लेते हैं, ठीक है ना। अब अलग अलग कैसे करोगे, तो देखो आप क्या करो, 1/2 के पावर -2 है तो अलग अलग करोगे तो थोड़ा सा देर लग जाएगा। वो वाला फॉर्मूला आजमा लो, नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे, तो 2/1 पावर में क्या हो जाएगा, +2 अब हो जाएगा, क्योंकि हमने चेंज कर दिया। इसको भी कर दो, 3/1 के पावर 2 प्लस ये भी हो जाएगा 4/1 के पावर 2। यहाँ से 2 के पावर 2 प्लस 3 के पावर 2 प्लस 4 के पावर 2, 2 के पावर 2 4 हो जाएगा, 3 का 9 हो जाएगा, 4 चौका 16 हो जाएगा, 16 9 25 और 4 29 हमारा आंसर, ठीक है। कितना अच्छा प्रश्न है सब। 4 नंबर देखो क्या है, 4 नंबर प्रश्न है कि 3 के पावर -1 प्लस 4 के पावर -1 5 के पावर -1 के पावर 0। तो देखो यहाँ पर क्या होगा, इसको जब हम बटा में तोड़ेंगे, ठीक है, तो क्या होगा, जब इसको बटे में तोड़ेंगे तो 1/3 हो जाएगा, ये 1/4 हो जाएगा और ये 1/5 हो जाएगा। इसका पावर क्या है, 0। तो आपको पता है ना कि कोई भी नंबर हो और उसका पावर 0 हो जाता है तो उसका मान क्या हो जाएगा, 0। आगे सॉल्व करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि हम फार्मूला पढ़े हैं कि किसी का भी पावर 0 हो उसका मान क्या हो जाता है, 1 हो जाता है, ठीक है। ये कंप्लीट हो गया। 5 नंबर देखो, 5 नंबर है -2/3 अब पावर में है -2 और इसका पावर कितना है, 2 है, ठीक है। तो पहले एक बात बताओ, यहाँ पर -2/3 के पावर क्या लग गया है, -2। इसे क्या करते हैं ना कि पहले ए वाला फॉर्मूला लगाते हैं, पावर के पावर वाला। जब पावर के पावर हो ना तो उसको पहले क्या करते हैं, गुना, तो 2 के पावर -4 हो जाएगा। अब इसे चेंज कर दो, माइनस हटाना चाहते हो तो नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे, ठीक है। तो ये हो जाएगा 3 बटा -2, अब पावर में कितना, 4 हो जाएगा। अब क्या करेंगे, अब यहाँ ध्यान देना, 3 बटा -2 के पावर क्या है, 4 है, तो इसको 4 बार लिखो, -3/2 लिखो चाहे 3 बटा -2 लिखो, बात तो कहीं है, ऊपर लिखो चाहे नीचे लिखो, ये तो माइनस रहेगा ही रहेगा। इसको लिखो पहले, सब में माइनस रहेगा, ठीक है। Minus minus plus, plus minus minus, minus minus plus, यानी फाइनली ये क्या हो जाएगा, प्लस। तितरी का 9, 9 3 27, 27 दिया 81, ऊपर 81 आएगा, नीचे कितना जाएगा, 16। ये हमारा आंसर हो गया। देखा कितना आसान प्रश्न था, कितना आसान, अब मज़ा भी आ रहा है बनाने में, ठीक है, बहुत ही आसान प्रश्न है, ठीक है। तो 3 नंबर भी कंप्लीट होता है हम लोग का। अब हम लोग 4 देखेंगे। 4 नंबर प्रश्न क्या है, ये देखो, मान ज्ञात कीजिए। ये भी आसान है, मान ज्ञात करना है, देखने में लगता है कठिन होगा लेकिन सारे प्रश्न इजी हैं। तो यहाँ देखो तो 8 के पावर -1 है, तो हम इसे क्या लिख सकते हैं पता है, इससे हम ऐसा लिख सकते हैं 2 के पावर 3 8 हो जाएगा और इसका पावर -1 लगा दो। क्यों? क्योंकि देखो 2 के पावर 3 8 हो जाएगा, 8 के पावर यानी क्या दिखेगा, माइनस, माइनस कितना, 1, और इसको कर दो 5 के पावर 3। आपको सर ऐसा क्यों किया था, नीचे देख रहे हैं कि 2 के पावर -4 है, इसलिए हमने कटाने की वजह से हमने ऐसा किया है, ठीक है। और नीचे हमारा 2 के पावर -4 है, ठीक है। अब इसको आगे बढ़ाएंगे तो ये कितना हो जाएगा, 2 के पावर -3 हो जाएगा, अरे 5 के पावर 3 हो जाएगा, और 2 के पावर -4 हो जाएगा। अब क्या करते हैं, इसे चेंज करते हैं, ठीक है। आपको पता है ना कि 2 के पावर -3 गुना 5 के पावर 3 है और 2 के पावर -4 है, दोनों का बेस भागा में है ना, भाग में है, क्योंकि बाटा का मतलब क्या होता है, भाग। तो जब भाग में है तो पावर क्या होता है, पावर लिखें, सॉरी बेस लिखेंगे, पावर को घटा देंगे, तो ये चल जाएगा -4 ऊपर गुना 5 के पावर 3। यहाँ से कितना जाएगा, 2 के पावर, देखो माइनस माइनस प्लस, तो 4 में से 3 जाएगा 1, और 2 के नहीं 5 के पावर 3, इसको गुना कर दो, 2 के पावर 1 2, 5 के पावर 3 कितना 125, गुना कर दो 250 आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, इसका चौथा में एक और प्रश्न है 2 नंबर, वो क्या है, 5 के पावर माइनस 1 गुना 2 के पावर माइनस 1 और गुना 6 के पावर माइनस 1। ठीक है, ये प्रश्न है। अब इस प्रश्न को करते हैं तो सबसे पहले इसको तोड़ेंगे ना, तो 1/5 1/2 और गुना 1/6। अब यहाँ से करेंगे तो कितना हो जाएगा, 1/10 और गुना 1/6 कर देंगे गुना 1/60 हो जाएगा। ये आपका 4 नंबर भी कंप्लीट हो गया। अब 5 नंबर देखो क्या है, 5 नंबर है कि m का मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए ये चीज़ दिया है। तो दोनों भाग में है ना, तो दोनों भाग में तो बेस को लिख लेंगे, पावर को घटा देंगे, m minus minus 3, अब बराबर में क्या है 5, 5 के पावर 5। ठीक है, समझ में आ रहा है बातें, कोई दिक्कत नहीं है किसी को, सबको आ रहा है ना, चलो बहुत बढ़िया। अब क्या करेंगे, 5 के power m minus minus plus और ये 3 बराबर 5 के पावर 5। दोनों का बेस क्या है, देखो दोनों इक्वल साइड में है ना, और दोनों क्या है बराबर है, तो दोनों क्या होता है कट जाता है, पावर को क्या कर देंगे बराबर, तो m plus 3 बराबर 5 हो जाएगा। इसको कटाया नहीं जाता है, बस फील कर लेते हैं, कट गया, पावर सिर्फ लिख दिया जाता है। ठीक है, तो यहाँ से m बराबर क्या हो जाएगा ये 5, और ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस, यानी हमारा m का मान कितना आ गया 2, आंसर। ठीक है, समझ में आया सबको, बहुत बढ़िया। तो 5 नंबर प्रश्न भी हमारा कंप्लीट होता है। अब हम लोग 6 देखेंगे कि हमारा 6 नंबर प्रश्न क्या है। ठीक है, तो ये देखो हमारा 6 नंबर प्रश्न है। ओके, और 6 नंबर प्रश्न भी बहुत आसान है, बस आप ध्यान से बनाओगे तो, नहीं तो नहीं आसान लगेगा। पहले माइनस में ना उल्टा कर दो, प्लस में हो जाएगा, 3/1 हो गया, पावर में 1। ठीक है, माइनस इसको भी कर दो, 4/1 पावर में माइनस 1। देखो इतना सिर्फ बड़ा क्वेश्चन था लेकिन कितना इजी हो गया। अब इसको हल करोगे 3/1 3 हो जाएगा, 3 के पावर 1 3 आएगा, और ये माइनस नहीं रहेगा प्लस, क्योंकि उल्टा कर दिया तो प्लस हो गया, और ये आ गया 4, अब पावर में माइनस 1, ये घटेगा तो माइनस 1 के पावर कितना हो जाएगा माइनस 1। अब देखो तो ये पावर को माइनस हटाना चाहते हो तो 1 बटा माइनस 1 हो जाएगा, जब इसको भाग दोगे तो हमारा आंसर माइनस 1 आ जाएगा, यानी फाइनली हमारा ये आंसर हो गया। ठीक है, इसका 2 नंबर प्रश्न है, देखो 2 नंबर इससे थोड़ा अच्छा है।
5/8 के पावर -7 गुना 8/5 के पावर -4 और बराबर का साइन है ना, बुक में थोड़ा देख लो प्रश्न क्या है आपका, और 6 नंबर, बस इतना ही है, इतना ही है, ज़्यादा नहीं है। अच्छा मिस्टेक हुआ है क्या, 5/8 के पावर -7 गुना 8/5 के पावर इतना, सही है, इतना ही प्रश्न है। तो ये भी बहुत आसान है यार। चलो उल्टा कर देंगे, हमारा माइनस से प्लस हो जाएगा, 8/5 के पावर 7 गुना 5/8 के पावर 4। अब ये क्या होगा, इसको क्या कर सकते हैं, हम ये देख रहे हैं कि यहाँ से देखो अलग अलग लिखते हैं, ये 8 के पावर 7 हो जाएगा और ये 5 के पावर 7 हो जाएगा, ये 5 के पावर 4 हो जाएगा, ये 8 के पावर 4 हो जाएगा। तो देखो तो यहाँ से कटेगा तो 4 नीचे है और 7 ऊपर है, तो 8 के पावर 3 हमारा बच जाएगा, नीचे भी 5 के पावर 4, 5 के पावर 4 नहीं 3 बच जाएगा, 4 3 7। तो 8 गुना 8 गुना 8 ऊपर आ गया, 5 कितना 3 गो, 5 गुना 5 गुना 5, 8 8 64, 64 8 512, 5 8 25, 25 5 125, ये आपका आंसर हो गया। तो देखो हमारा 6 नंबर भी कंप्लीट होता है इसी के साथ। 7 नंबर देखते हैं, 7 नंबर क्या है, सरल कीजिए। सरल करना है, आसान प्रश्न है, ऐसा नहीं कठिन है, बहुत ही आसान है, ध्यान से सिर्फ देखना होगा, ठीक है। और ये मैं बोलता हूँ ऐसा कि सबसे 10.1 का सबसे खतरनाक क्वेश्चन है, ठीक है, थोड़ा सा माइंड तो लगाना ही पड़ेगा, ठीक है ना। 25 है ना, तो 25 को आप 5 के पावर 2 लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। और ये टी के पावर -4 है तो -4 ही छोड़ दो। नीचे देखो ये 5 के पावर -3 है और ये 10 है ना, तो इसको हम 5 गुना 2 लिख सकते हैं और गुना टी के पावर -8 लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखो अगले स्टेप में ये देखो तो ये 5 के पावर 2 और गुना टी के पावर -4। अब ये देखो 5, यहाँ 5 पर कुछ नहीं तो एक तो रहता है बेस पावर में, दोनों का बेस सेम है तो बेस को लिखेंगे और दोनों को क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, तो -3 और 1 जोड़ेंगे तो -2 आ जाएगा, और गुना 2 गुना टी के पावर -8। यहाँ से दोनों का बेस सेम है, पावर अलग अलग है ना, पावर भी अलग अलग है, तो पावर तो अलग अलग है, एक माइनस एक प्लस है, बेस तो सेम है ना, तो बेस को लिख देंगे, पावर को क्या कर देंगे घटाएंगे क्योंकि भागा में है, तो 2 माइनस -2। अरे देखो दोनों का बेस सेम है तो बेस को लिख लेंगे, पावर को क्या कर देंगे -4 माइनस -8 घटा देंगे, और नीचे हमारा क्या बच गया 2। ध्यान देना अच्छे से, ठीक है। अब यहाँ से आ जाएगा 5 के पावर 5 के पावर 2 2 4, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और ये हो जाएगा टी के पावर माइनस प्लस घटा देंगे, ये भी आ जाएगा 4, अब बटे में 2। ये हमारा आंसर हो गया। यदि और इसको आगे बढ़ाना चाहते हो तो 5 के पावर 4 कितना होगा, 5 4 25, 25 5 125, 625, 625 बटे 2 और टी के पावर 4 आपका आंसर। इसको गुना करोगे 625 आएगा, आप चेक कर लो, ठीक है। तो ये था हमारा सातवां का पहला। दूसरा तो इससे भी खतरनाक प्रश्न है, देखो क्या है, 3 के पावर -5 गुना 10 के पावर -5 गुना 125 बटे 5 के पावर -7 गुना 6 के पावर -5। ठीक है, ये आपका प्रश्न है। अब इस प्रश्न को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, इसे तोड़ेंगे। ठीक है, इसे क्या करेंगे, तोड़ेंगे। ये 3 के पावर है ना, 3 के पावर -5 को लिखेंगे, ये 10 को तोड़ेंगे तो 2 गुना 5 हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, 2 गुना 5 के पावर -5। ये 25 को तोड़ेंगे तो 5 के पावर कितना हो जाएगा, 3, और नीचे कितना है 5 के पावर -7, और 6 को तोड़ेंगे 2 गुना 3 पावर में -5। अब आगे बढ़ाते हैं तो 3 के पावर -5 और ये 2 के पावर कितना, एक बार -5 और एक बार 5 के पावर -5 और गुना 5 के पावर 3। यहाँ पर 5 के पावर -7 अलग अलग तोड़ेंगे तो ये भी हो जाएगा 2 के पावर -5 और 3 के पावर -5। अब यहाँ से देखो 3 वाला एक साथ लिखेंगे, ये 3 और ये 3 है, दोनों क्या है भाग में, बेस बराबर है तो बेस को लिखेंगे, अब पावर को घटा देंगे तो -5 -5 हो जाएगा। उसके बाद देखो गुना, ये बेस है 2 तो 2 लिख लेंगे, भागा में है तो -5 -5 हो जाएगा। ये देखो बेस एक जैसा है तो बेस को लिखेंगे, अब पावर को क्या कर देंगे, घटा देंगे। तो देखो ऊपर क्या है, -5 पावर है और ये क्या है -3 है और माइनस हो जाएगा, माइनस कितना, -7। ठीक है, समझ रहे हो कैसे हम कर रहे हैं। देखो पहले हम इसको हल यदि करते तो 5 के पावर -8 आता, तो पहले हम वहीं एक ही साथ सबको घटा दिए हैं। ठीक है ना, नहीं समझ रहे हो ना, यहाँ पर समझ लो थोड़ा सा। देखो ऊपर में -5 के पावर 5 था और ये 5 के पावर 3 था, दोनों का बेस सेम है ना, तो बेस सेम है, पावर को क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, तो -5 और 2 3 कितना हो जाएगा, -2। तो ऊपर में हमारा कितना आएगा, -2 आएगा, यहाँ पर ये प्लस होगा। ठीक है ना, ये प्लस +2 होगा, ओके, ये -2 होगा, 5 के पावर -2 ऊपर है और नीचे क्या है 5 के पावर -7 ऊपर जाएगा तो ये माइनस और -7 है तो -7 लग गया, ठीक है। और इसमें से घटाएंगे -5 में से 3 तो हमारे -2 हो जाएगा। मतलब ऊपर क्या है था 5 के पावर -3, तो हमने लिख दिया 5 के पावर -5 प्लस 3 लिखा है, और इसमें कुछ अलग नहीं लिखा हमने, इतना तो कंसेप्ट लगा ही सकते हो यार। ये कितना हो जाएगा माइनस माइनस प्लस 3 के पावर 0, और ये हो जाएगा 2 के पावर माइनस माइनस प्लस, और ये भी हो जाएगा 0, और ये देखो 5 के पावर, ये देखो माइनस माइनस प्लस हो गया प्लस, और ये 5 हो जाएगा 5 के पावर 5, ठीक है। तो इसका मान 1, इसका मान 1, और 5 के पावर 5 मतलब 5 को 5 हाली गुना करो, 5 25, 25 5 125, 625, 625 5 31 25 आपका आंसर। देखा यहाँ पर किसी को कन्फ्यूजन नहीं हुआ ना, ये कंसेप्ट जो हमने लगाया है ये कंसेप्ट वाला दिक्कत नहीं हुआ ना। एक बार हल कर देते हैं कि ऊपर में हमारा था -5 के पावर 5 और 5 के पावर 3, और नीचे है 5 के पावर -7। जब इसको हल करोगे ना तो यही वाला चीज़ आएगा। कैसे, तो दोनों का बेस सेम है तो बेस को लिख लेंगे, पावर को जोड़ेंगे तो कितना आएगा -2, नीचे कितना है 5 के पावर -7, बेस सेम है तो पावर क्या कर देंगे -2 -7, तो 5 के पावर कितना हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, ठीक है, 7 में से 2 जाएगा तो 5, 5 के पावर 5, यही तो आया है सेम चीज़, देख लो, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा prashnavali 10.1 कंप्लीट होता है। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा। अब हम 10.2 को देखेंगे।